नमस्कार मित्रों, मैं हूं अशोक बलसोरा और आप देख रहे हैं jhabua live. आज हम यहां पर पहुंचे हैं झाबुआ मुख्यालय से 18 किलोमीटर की दूरी पर एक कालका माता मंदिर प्रांगण यहां पर स्थित है और यहां पर अभी जो कोरोना महामारी वैश्विक महामारी रूप ले चुकी, भयावह रूप ले चुकी है और काफ़ी डरावना सा हो चुका है माहौल यहाँ पर। इससे हमारा क्षेत्र भी अछूता नहीं है और यहाँ पर हमने सुना और देखा है कि यहाँ पर यज्ञ के माध्यम से इस बीमारी से निजात पाने का प्रयास किया जा रहा है। जैसा कि सनातन धर्म में जब सब जगह हार जाते हैं तो भगवान की शरण में पहुंचकर उन चीज़ से निजात पाने का प्रयास करते हैं। ऐसी ही एक यहाँ पर देखने को मिली है। तो आइए इससे इनसे जानते हैं कि क्यों हो रहा है हवन।
जी, ये जो भी यज्ञ मैं कर रहा हूँ, दुर्गा सप्तशती के पाठ के अनुसरण के अनुसार कर रहा हूँ और इसमें देवी माँ का आदेश था कि पांच यज्ञ अगर तिथिवत किया जाए तो जल्द से जल्द पूरे विश्व में जो महामारी चल रही है, कोरोना नामक बीमारी, इससे सबको जल्द से जल्द निजात मिलेगी।
हम इस उद्देश्य से बैठे हैं कि जो अभी ये बीमारी चल रही है कोरोना, इससे जल्द से जल्द निजात मिले हमारे देश और हमारे गांव को। इसलिए हम माँ की प्रार्थना कर रहे हैं और इस हवन में बैठ रहे हैं और हमें लगभग यह महसूस भी हो रहा है जगदम्बा की कृपा से कि इस बीमारी से जल्द से जल्द हमें निजात मिलेगी। अभी चार यज्ञ कर दिए हैं और पांचवा यज्ञ बाकी है। इसके होते ही हमें लग रहा है कि हमारे प्रदेश से ये बीमारी का विनाश हो जाएगा।
कोविड नाइन्टीन जो चल रही है अभी कोरोना महामारी का, इसलिए इस यज्ञ को हम कर रहे हैं साथ में और इससे हमको जल्द से जल्द निजात मिले।
पहले तो मैं कहना चाहता हूँ, हम जो काम कर रहे हैं ये विश्व में जन कल्याण के लिए कर रहे हैं। हमें लोगों को देख, जो लोगों को बीमारी हो रही है, जो कोरोना चल रहा है इस वक्त महामारी, उससे लोगों को देख के हमें बहुत दुख दुखद महसूस हो रहा है। इस वजह से हम इस हवन को कर रहे हैं और मतलब जन कल्याण के लिए ही कर रहे हैं कि लोगों का भला हो, लोगों को इस बीमारी से छुटकारा मिले, जल्द से जल्द शांति हो जाए अपने प्रदेश में, अपने ज़िले में, अपने गांव में। जय माता दी।
जय माता दी। हम जो ये चंडी यज्ञ कर रहे हैं, ये जो कोरोना महामारी चल रही है, इससे निजात पाने के लिए माता जी से आशीर्वाद चाहते हैं कि ये पूरे विश्व भर में जल्द से जल्द बीमारी ख़त्म हो।
हमें पूरा विश्वास है, हम क्योंकि माता जी पर ज़्यादा विश्वास करते हैं और माता जी के आदेश हुआ और अभी जो हमने चार हवन जो यहाँ किए हैं उससे भी बहुत कुछ हमको उसके जो है रिपोर्ट सही मिल रही है और आगे भी। और मैं भी ये चाहता हूँ कि माँ की कृपा, माँ से यही चाहता हूँ कि अभी और नया जो स्टैंड आने वाला है, क्या तीसरा स्टैंड, वो भी माँ से मेरा ये कहना है कि जो माँ आप जो है इसे भी पहले से ही समाप्त कर दें और ये जो ब्लैक फंगस जो चल रहा है उसका भी हम यही प्रार्थना करते हैं कि जितनी जल्दी हो इससे छुटकारा मिले और पूरे विश्व को शांति प्रदान करे।
जैसा कि आप सभी ने देखा सुना कि जहां एक और शासन प्रशासन अपने स्तर से पूरे प्रयास कर रहा है कि इस कोरोना की भयावह बीमारी से निजात मिले, आज पूरा देश सहित पूरा विश्व त्राहिमाम त्राहिमाम मचा हुआ है। और ऐसे में हमारे सनातन धर्म में और भारतवर्ष में आदि अनादिकाल से चला आ रहा है कि आ, कोई प्राकृतिक आपदा ऐसी महामारी यदि आती है तो हमारे ऋषि मुनि यज्ञ तब और यज्ञ के माध्यम से इन चीज़ों से निजात पाते थे। उसी तारतम्य में आज यहाँ पारा के एक छोटे से कस्बे में यहाँ के कालका माता मंदिर प्रांगण में यहाँ की समिति के द्वारा जो ये आयोजन किया जा रहा है, जैसा कि इन्होंने बताया कि इनको पांच यज्ञ का एक अनुष्ठान करना है, उसके साथ ही यहाँ क्षेत्र, जिला, प्रदेश एवं देश सहित विश्व में यह कोरोना महामारी से निजात मिल सकता है। उसी तारतम्य में यह पांच यज्ञों का यहाँ पर इन्होंने समिति के द्वारा किया जा रहा है और उम्मीद है कि इस भयावह बीमारी से, क्योंकि आस्था पर सारा विश्व टिका हुआ है, पूरी दुनिया टिकी हुई है, तो उसी आस्तिक भाव के साथ में ये लोग यहाँ पर लगे हुए हैं और निसंदेह उन्हें निश्चित ही इसमें सफलता मिलेगी, ऐसा इन सभी का मानना है।